लगन और राशि ये दोनों मिलकर हमारी ज़िंदगी में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं दर्शकों। जैसा कि जब हम पैदा होते हैं तो जो लगन उदय होता है वो हमारी पर्सनैलिटी को बनाता है और उसी समय चंद्रमा जिस राशि में होते हैं ना, वो हमारे मनोस्थिति को बताता है। अब सोचिए अगर ये दोनों मिलकर हमारी ज़िंदगी पर प्रभाव डालें और ये दोनों एक ही हों, यानी एक ही जगह बैठे हों, तो प्रभाव कितना ज़्यादा हो जाएगा। और क्या सही में कुछ परिवर्तनशीलता, कुछ ऐसा होगा हमारी पर्सनैलिटी में जो बहुत बढ़ जाएगा या बहुत बदल जाएगा। आज बात करने जा रहे हैं कि अगर आपका कुंभ लग्न है और कुंभ राशि है तो ऐसी स्थिति में आपके व्यक्तित्व, आपके चरित्र, आपके मन, आपके जीवन साथी, आपके व्यवहार और भी अन्य कई सी बातें हैं जिस पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। कुछ पर बहुत कम हो जाएगा, कुछ पर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। विस्तार में बताऊंगा, वीडियो स्किप करे बिना देखिएगा। तो आइए शुरुआत करते हैं। मैं Astrologer Shailesh जैन आपका अपने चैनल पर स्वागत करता हूं। दर्शकों, जैसा कि कुंभ लग्न और कुंभ राशि दोनों मिल जाएं तो एक चीज आपकी जिंदगी में बहुत ज़्यादा कर देती हैं, वो क्या है उसे बताने से पहले एक बात देखिए। कुंभ है क्या? मटका। और कुंभ में क्या भरा हुआ है? जल। इसका मतलब कि कहीं ना कहीं कुंभ लग्न और कुंभ राशि आपके जीवन में बहुत ज़्यादा गहराई से कुछ चीज़ों को इन्वॉल्व करती हैं। यानी आपकी ज़िंदगी में एक शब्द बहुत गहराई से आ जाता है, वो है एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस और एक्सपीरियंस। आप कहेंगे आचार्य जी ये मटके और जल से एक्सपीरियंस का क्या कनेक्शन हुआ? आप मुझे एक बात बताइए दर्शकों, मटके में हल्की सी कमी रह जाए तो पानी ठहरता नहीं है, और वही मटका जब किसी को शीतल जल देना चाहे तो उसके लिए उस मटके को एक एक्सपीरियंस के अनुसार ही बनाया जाता है और फिर वो एक अच्छी से अच्छी स्थिति में अपने घर में स्थापित भी किया जाता है। यानी ये जो जल है ना, ये रुका हुआ जल तो है, लेकिन एक ऐसा रुका हुआ जल नहीं है जो जिंदगी में बदबू पैदा कर दे। मटके में जल रुक गया, कमाल करेगा। जीवन में कहीं और स्थितियों में अगर कोई जल रुका हुआ है तो वो बदबू करेगा। हम सब इस कहावत को जानते हैं कि रुका हुआ जल जिंदगी में अच्छा नहीं होता। ठीक ऐसे ही कुंभ लगन और कुंभ राशि के लोगों, आपको अपनी पर्सनैलिटी में एक खास बात का ध्यान रखना है, जैसे कि आपकी पर्सनैलिटी का हिस्सा है वो क्या? परिवर्तनशीलता, यानी एवर चेंजिंग। आपकी जिंदगी बदलाव लेती रहती है। तभी तो मैंने बोला एक्सपीरियंस। आप कहेंगे आचार्य जी सभी की जिंदगी बदलाव लेती है, जितनी आप लोगों की लेती है ना उतना सबकी नहीं लेती जिंदगी बदलाव। क्यों? क्योंकि कुंभ लगन और साथ में अब कुंभ राशि भी हो गई, इसलिए परिवर्तनशीलता आपकी नसों में रह गया है।
आप तो अपनी माता के गर्भ से ही परिवर्तनशीलता लेके आ रहे हैं। आपने तो ज़िंदगी में उन पलों से ही सफ़र करना शुरू कर दिया था, बदलाव करना शुरू कर दिया था। अभी इन बदलाव की कहानी बताऊंगा, सिर्फ एक बात देखिए, आपने अपनी ज़िंदगी में कितने घर बदले हैं, कितने मकान बदले हैं, कितनी जगह बदली है, कितने कल्चर के लोगों से आप मिले हैं, जरा पलट के देखिए। ये कमाल है कुंभ लगन का, और साथ में मिल जाए कुंभ राशि तो ये कमाल बढ़ता चला जाता है, यानी ये बदलाव। कभी-कभी मन सोचता है कि ये बदलाव ठीक भी है, क्योंकि जब दूसरों को देखते हैं तो आपको लगता है कि हम क्यों नहीं स्थिर रह सकते, हम एक जगह क्यों नहीं ठहर सकते। दर्शकों, सिर्फ कुंभ लग्न होता तो शायद मैं कुछ और बातें कह देता आपसे कि आप थोड़ा स्थिर होने की कोशिश कीजिए, लेकिन यहाँ पर कुंभ लगन के साथ कुंभ राशि है ना, तो इसलिए आप इस परिवर्तनशीलता को ही अपने कवच के रूप में रख लीजिए, क्योंकि ये एक्सपीरियंस आपको ज़िंदगी में बहुत कुछ देने वाला है। थोड़ा सा इससे कभी-कभी इरिटेट ना हुआ करें, क्योंकि ये परिवर्तनशीलता जो एक्सपीरियंस देगा, जो वैरायटी देगा ना, वो बारह अन्य लग्नों या राशियों के साथ नहीं है। इसलिए इस परिवर्तनशीलता को एक्सेप्ट कीजिए। लेकिन इस परिवर्तनशीलता को समझने के लिए आपको मैं पहले पर्सनैलिटी को लेके कुछ एग्जाम्पल देता हूँ। देखिए दर्शकों, एक व्यक्ति हैं, जैसे कि जब मैंने उन्हें देखा तो पहले वो बीटेक कर रहे थे, यानी उनके ग्रेजुएशन से बात करते हैं, वो बीटेक कर रहे थे। बीटेक करने के बाद एमटेक करने लगे। एमटेक के फर्स्ट ईयर में उन्हें ख्याल आया कि एमटेक छोड़ देते हैं और हम आगे चल के आईएएस करते हैं, यानी बीच में ही एमटेक को छोड़ दिया और आईएएस की तरफ बढ़ चले। उन्होंने आईएएस की तैयारी करी, फर्स्ट अटेम्प्ट में रुक गए, कहाँ जाके? इंटरव्यू में। फिर उनके मन में ख्याल आया कि हम आईएएस तो कर ही रहे हैं, आईएएस के साथ कुछ और भी अनुभव लें, तो उन्होंने एक व्यापार में भी हाथ डाल दिया। अब आप सोचिए, एक इंसान जो बीटेक कर रहा था, फिर एमटेक की तरफ चल पड़ा, फिर वो आईएएस करने लगा, फिर व्यापार में भी हाथ डाल दिया, तो क्या किसी एक भी चीज़ में उन्हें तरक्की मिली होगी? बड़े कमाल की बात है, वो सेकंड शॉट में आईएएस ऑफिसर बन गए और उसके बाद उन्होंने व्यापार छोड़ दिया। कहने का तात्पर्य वैरायटी, कहने का तात्पर्य परिवर्तनशीलता, कहने का तात्पर्य एक्सपीरियंस। एक्सेप्ट किया, डरे नहीं, परेशान नहीं हुए। और कुंभ लगन और कुंभ राशि वालों, इसलिए आप भी परेशान ना हुआ करें। ऐसे ही चलिए एक एग्जाम्पल आपको और देता हूँ। एक व्यक्ति जो सरकारी नौकरी में नहीं है, अपना प्राइवेट कोई कार्य करता है, आप क्या उम्मीद करेंगे एक व्यक्ति अपने जीवन में कितने घर बदल देगा? एक, दो, और क्या वो सिर्फ किराए पे हो तभी घर बदलेगा? क्या ऐसी स्थितियां ही हैंगी? दर्शकों, बड़े कमाल की बात है, कुंभ लगन और कुंभ राशि होने के कारण मैं जिस व्यक्ति का एग्जाम्पल दे रहा हूँ, उसने अपने जीवन के अंदर 15 से 20, इतना गैप इसलिए है कि बड़ी विचित्र बात है इसके अंदर, 15 से 20 घर बदले, जगह बदली, और उसमें भी बड़े कमाल की बात, उनके पास उन 20 में से कई प्रॉपर्टीज अपनी थी, फिर भी बदला। कई बार किराए पे गए, फिर अपने घर, फिर किराए पे गए, फिर अपने घर। परिवर्तनशीलता, कारण बहुत से रहे, कुछ भी रहे, चाहे उनके परिवार की ज़रूरतें रहीं, चाहे उनके अपनों की ज़रूरतें रहीं, लेकिन फिर भी वो उस परिवर्तनशीलता के साथ चलते चले गए। तभी मैंने बोला बहता हुआ पानी, या फिर अपना जो ज्ञान उन्होंने इकट्ठा किया वो कुंभ के तरह से एक जगह पर अपने मन में स्थिरता के साथ बढ़ाते चले गए, यानी मटके में भरा हुआ जल जिससे दूसरों को शीतल जल मिले। यानी आप अपनों के काम बहुत आते हैं, लेकिन आपका वो अनुभव एक जगह अपने मन में इकट्ठा करते रहिए और उसमें एक बूंद भी गलत कुछ मत डालिए, नहीं तो फिर वो जल शीतल कैसे रहेगा। अगर मेरी बात से कंफ्यूज हो रहे हैं तो बिल्कुल सीधे शब्दों में कहता हूं कि आपको ज़िंदगी में जो बदलाव मिलते हैं उसमें एक ही बात ध्यान रखिए, चलते चलो, रुकना नहीं है। आपको उस परिवर्तनशीलता से डरना नहीं है। एक्सेप्ट ऑल द चेंजेस. एक बात कहूँगा, ज़िंदगी में चेंजेस, परिवर्तनशीलता ही सब कुछ है और आपके लिए तो और भी बहुत कुछ है, तो उसे एक्सेप्ट करेंगे तो आपका एक्सपीरियंस इकट्ठा होता चला जाएगा जो आपको बहुत ज़्यादा लाभ देगा। तो ये बात थी आपकी पर्सनैलिटी की, अगर आपका कुंभ लगन है और कुंभ राशि है। अब बात करते हैं आपके मन की, कि कुंभ लगन और कुंभ राशि होने के कारण मन से आप किस तरह से रहते हैं। यहाँ जब मन की बात आ रही है ना, तो आपके अंदर एक बड़ा विचित्र प्रभाव देखा गया है कि आप मन से कभी-कभी बिल्कुल अकेले रहना चाहते हैं। इतना अकेले कि शायद बहुत ही ज़्यादा अकेले, इसलिए उसको डिफाइन भी नहीं कर पा रहा मैं कि कितना अकेले। भरा पूरा परिवार है, भरी पूरी गृहस्थी है, लेकिन फिर भी कभी-कभी मन करता है कि कहीं अकेले जाकर किसी जगह चुपचाप खड़े हो जाएं, कहीं अकेले कुछ समय ऐसा व्यतीत करें जो किसी को ना पता हो। ये सीक्रेट लाइफ नहीं है, ये अपने आप को रिवाइव करने की इच्छा है। यानी आपका मन हर पल कुछ कुछ गैप्स के बाद ऐसा चाहता है कि हम अपने आप को समय दें, और वो समय कोई एंटरटेनमेंट के लिए नहीं है, वो समय है अपनी स्पिरिचुअलिटी को बढ़ाने के लिए, यानी आपकी विचार शक्ति और विचार शैली को बढ़ाने के लिए कुंभ लगन और कुंभ राशि मिलकर आपके मन में कोई एकाकीपन नहीं रखते, लेकिन अकेला रहकर अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाने के लिए बहुत बड़ा अनुभव देते हैं। अन्यथा आपका मन तो बड़ा मनमौजी है, लोगों के साथ मिलना, उठना, बैठना, गप्पे मारना, ये सब बहुत पसंद है। लेकिन जैसे मैंने कहा कि अंदरूनी तौर पर कभी-कभी सब जगह से गायब हो जाने का मन करता है। तो दर्शकों, अगर ऐसा मन करता हो ना, तो कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा अन्य कुंभ लग्न और कुंभ राशि के लोगों को भी ये बात पता लगेगी कि कितना प्रभाव ये बात आपके जीवन पर डालती है या नहीं डालती। अब बात को आगे बढ़ाने से पहले एक बात कहूँगा दर्शकों कि अगर आपका कोई और कॉम्बिनेशन है, यानी मान लीजिए आपका लगन कोई और है और राशि कोई और है और आप उस कॉम्बिनेशन की वीडियो देखना चाहते हैं, तो हमारे चैनल पर एक प्लेलिस्ट है जहां पर आपको लगन और राशि दोनों से मिलकर कुछ कॉम्बिनेशंस की वीडियोस मिलेंगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिलेगा। या फिर आप ये देखना चाहते हैं सिर्फ लगन के विषय में ही विस्तार से जानकारी लेना चाहते हैं तो उसकी एक अलग प्लेलिस्ट है, वहाँ पर सभी बारह लग्नों के बारे में बताया गया है। ठीक ऐसे ही राशि अलग प्रभाव देती है, तो ऐसे ही बारह राशियों के बारे में एक अलग प्लेलिस्ट है। इन सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया जाएगा, आप देख सकते हैं। और अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ में यहाँ भी लाइक कीजिए। तो बात को आगे बढ़ाते हैं कि कुंभ लग्न और कुंभ राशि की पर्सनैलिटी और मन के बारे में तो बात हो गई, अब जरा इनके करियर के बारे में बात कर ली जाए, कार्यक्षेत्र के बारे में बात कर ली जाए। देखिए, एक चीज़ तो स्थिर है इसके अंदर, क्या? अस्थिरता। ये बड़ी स्थिर है इसके अंदर। अस्थिरता कैसी? आप सोचेंगे आचार्य जी हम कभी भी लाइफ में क्या स्टेबल नहीं हो पाएंगे। अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया जिस व्यक्ति का कि वो आईएएस ऑफिसर बन गए, अब क्या स्थिरता नहीं रही? रही, लेकिन फिर भी करियर के अंदर जो रास्ता होता है ना, वो बड़ा ही उतार चढ़ाव का होता है। यानी एक ऐसा उतार चढ़ाव जिसके अंदर वो आईएएस ऑफिसर बन के भी उनकी ट्रांसफर्स बला की रही। क्यों? क्योंकि वो किसी के साथ कोई भी बिना बात का कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते थे। यानी कुंभ लगन और कुंभ राशि वाला व्यक्ति अपनी सोच के अनुसार चलता है, उसे जो ठीक लगता है उसके अनुसार चलता है। किसी से दबने का तो कोई मतलब ही नहीं है, ना गलत काम करता, ना गलत लोगों के साथ रहना उसे पसंद होता। इसी कारणवश कभी-कभी करियर के अंदर उनको बहुत कुछ झेलना पड़ता है। लेकिन घबराइए नहीं, आपका कुंभ लगन के साथ कुंभ राशि भी है, बड़ी से बड़ी दिक्कत को पार करके आगे निकल जाएंगे। क्यों? क्योंकि पानी अपना रास्ता ढूंढ लेता है, ऐसे ही आप भी अपना रास्ता ढूंढ लेंगे। तो दर्शकों, मान लीजिए आप किसी चीज़ की बहुत गंभीरता से कोशिश कर रहे हैं, जैसे आप स्टूडेंट हैं तो किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, आप किसी जॉब के लिए कोशिश कर रहे हैं, आप अपने व्यापार के नए-नए तरीके ढूंढ रहे हैं और रास्ता मिल नहीं पा रहा। घबराइए नहीं, कुंभ लगन और कुंभ राशि आपसे ये कहती है कि आप पूरी शिद्दत के साथ लगे रहिए, ज़्यादा उस रास्ते को छोड़ने की कोई आवश्यकता नहीं है, उसी रास्ते पे लगे रहिए, आपको तरक्की तयशुदा मिलेगी। क्योंकि आप जब अपना करियर ही बदल देते हैं ना उठा के, तब थोड़ी दिक्कत आ जाती है। इसलिए आपको ज़्यादा बदलाव करियर में करना नहीं है। लेकिन फिर भी ज़िंदगी अगर मजबूर करती है, जैसा कि मैंने आपको एग्जाम्पल दिया कि वो बीटेक थे, फिर एमटेक की तरफ चले गए, फिर वो आईएएस करने लगे, फिर व्यापार भी करने लगे। ऐसे अन्य बहुत सारे एग्जाम्पल हैं कुंभ लगन और कुंभ राशि वालों के, जो पहले कुछ और कर रहे थे, फिर कुछ और करने लगे, फिर कुछ और करने लगे।
तो अगर आपके साथ भी ऐसा आ रहा है ना तो भी नेगेटिव मत लीजिए, लेकिन आपके मन की गहराइयों में ज़रूर एक कार्य होगा जिसे आप नहीं बदलना चाहेंगे। वो कार्य तो आप ही जानते हैं, वो दूसरा कोई नहीं जानता। उस कार्य को ज़रूर चालू रखिएगा। ये बात इसलिए कह रहा हूं कि ये बात कुंभ लगन और कुंभ राशि वाला व्यक्ति ही जानता है। जैसे वो साहब जो थे उनको आईएएस ही करनी थी, ये उनके मन की बात थी। एक व्यक्ति और हैं जिनको टीचर ही बनना था तो वो टीचर बने। एक व्यक्ति और हैं जिनको गंभीरता से किसी ना किसी सीक्रेट लाइफ के अंदर सीक्रेट जॉब करनी थी तो वो ही बने। लेकिन रास्ता बड़ा अजीबोगरीब होता है, एकदम टेढ़ा मेढ़ा। तो इसलिए वो जो टेढ़ा मेढ़ा रास्ता है ना, उसके बारे में भी मैं यही कहूँगा कि उस पर चलते रहिए। चलिए एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ आपको। एक व्यक्ति हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी के अंदर विद्यार्थियों को साइंस भी पढ़ाया, विद्यार्थियों को कॉमर्स के सब्जेक्ट यानी इकोनॉमिक्स जैसा सब्जेक्ट भी पढ़ाया, उन्होंने विद्यार्थियों को लॉ भी पढ़ाया। इतनी ज़्यादा वैरायटी, और उनका व्यापार यानी कोचिंग चला भी, बार बार रुका भी, चला भी, रुका भी। अब सोचिए, इतनी ज़्यादा मेहनत करने के बाद इंसान को कभी-कभी तो डिप्रेशन होगा, लेकिन वो थे कुंभ लगन और कुंभ राशि के व्यक्ति, परिवर्तनशीलता को एक्सेप्ट करने वाले व्यक्ति। फाइनली क्या हुआ, जिंदगी के एक पड़ाव में उन्हें एक ऐसा मौका मिला कि वो आईएएस की कोचिंग देने लगे। यानी वो जो वैरायटी ऑफ एक्सपीरियंस उनके कारण था ना, फिर फाइनली एक स्टेज पे पहुंचे और फिर वो उस कोचिंग के थ्रू मल्टीपल ऑफ इनकम करने लगे, यानी अच्छा खासा धन धान्य और संपत्ति। यही तो कहना चाह रहा हूं मैं आपसे कि कहीं ना कहीं आपका करियर अगर उबड़ खाबड़ लेफ्ट राइट टर्न मारता हुआ चल रहा है ना, टेंशन मत लीजिए। कुंभ लगन और कुंभ राशि होने के कारण आपको मिडल एज में जाके एक बड़ा ज़बरदस्त रास्ता मिलेगा, अगर अभी तक नहीं मिला। कईयों को उम्र के बहुत जल्दी मिल जाता है, कई को मिडल एज में मिलता है, लेकिन सवाल ये उठता है कि जब तक उतना अनुभव, उतना एक्सपीरियंस, उतना पेशेंस, उतनी एक्सेप्टेंस परिवर्तनशीलता की आपके अंदर नहीं आएगी, गुस्सा शांत नहीं होगा, तब तक कुछ नहीं मिलने वाला। गुस्से की बात कर रहा हूं तो एक टॉपिक और उठाऊंगा कि कहीं ना कहीं आपके अंदर एक बहुत गंदी आदत होती है और वो है क्रोध की। ये जो क्रोध की आदत है ना, ये आपको खुद को ही परेशान करती है। क्यों? क्योंकि आप अपनी वाणी पे तो संयम रखते हो, गलत किसी को बोलते नहीं हो, लेकिन जब आपको आता है गुस्सा, हे ईश्वर, पता नहीं क्या कर लें, और जब आप उस गुस्से को अपनी बॉडी में ही समा लेते हैं तो आपकी बॉडी, आपका शरीर कांपने लगता है। आप किसी को दिखाना भी नहीं चाहते गुस्सा, और गुस्सा आता भी है क्योंकि आपको ये डर लगता है कि अगर आपने सच सच किसी को बोल दिया तो इंसान कितना ज़्यादा बुरा मान जाएगा। तो अच्छी बात यह है कि ऐसे लोगों के साथ डील ही मत करो।
दर्शकों, एक चीज़ तो आपको माननी पड़ेगी अगर आप कुंभ लगन और कुंभ राशि के व्यक्ति हैं कि वो जो परिवर्तनशीलता है ना, वो संबंधों में भी आती है। अगर आपके कोई मित्र अब आपके सहयोगी नहीं रहे, वो उस मित्रता को अच्छे से नहीं निभाना चाहते तो छोड़ दीजिए। ऐसे आपके साथ काम करने वाले व्यक्ति अब आपके साथ अच्छे संबंध नहीं रखना चाहते तो छोड़ दीजिए। आप कहेंगे आचार्य जी सबको छोड़ दें, जिंदगी में किसी का साथ ना निभाएं। अजीब सी बात है दर्शकों, छोड़ना तो पड़ेगा। अगर बिना वजह कोई वजन अपने सर पे उठा के चलोगे, बेकार में रिश्तों का संबंध अपने कंधों पे उठा के चलोगे, फायदा तो कुछ होना नहीं है। एक चीज होगी टेंशन, दूसरी चीज होगी लॉस, तीसरी चीज होगी धोखा। इन तीनों से बचना चाहते हो ना कुंभ लगन वालों और कुंभ राशि वालों, तो इसी परिवर्तनशीलता को संबंधों में भी एक्सेप्ट करो कि आपका जो रिश्ता खत्म हो गया हो गया, आगे बढ़े चलो, आगे नए रिश्ते बनेंगे, नए लोग मिलेंगे। आप कहेंगे नहीं मिले तो ये बात पक्की है, मिलेंगे जरूर। क्यों? क्योंकि परिवर्तनशीलता, एक्सपीरियंस, वैरायटी, कुछ नया, क्रिएटिविटी, यही तो है कुंभ लग्न और कुंभ राशि। अब अंततः एक बात कहूंगा, फिर वाणी को विराम दूंगा कि आपकी कुंभ लग्न और कुंभ राशि होने के कारण एक टैलेंट ईश्वर आपको देता है, एक स्किल आपको देता है, या ऐसे कहिए एक शौक आपको देता है। अपना वो शौक ज़रूर बना के रखिएगा। जिस चीज़ में आपकी रुचि है ना, ये करियर, पर्सनल, प्रोफेशनल, सब लाइफ से अलग एक चीज़ होती है जो कहीं ना कहीं आपके मन के अंदर रहती है कि कभी समय मिला तो हम ये ज़रूर करेंगे। वो करते रहिए, क्योंकि अगर आप वो नहीं करेंगे तो इस चेंजेस को एक्सेप्ट नहीं कर पाएंगे, फिर आप इस दलदल में धंस जाएंगे, यानी कि फंस जाएंगे, यानी कि पानी रुक जाएगा और फिर एक दलदल बन जाएगी और वो दलदल आपके मन को डिप्रेशन के अंदर ले जाएगी। क्योंकि कई बार मैंने कुंभ लगन और कुंभ राशि होने के कारण ये भी देखा है कि जो लोग इस परिवर्तनशीलता को या अपनी लाइफ के बदलाव को नहीं झेल पाते, वो जीवन साथी के साथ भी तनाव करते हैं, ऑफिस में भी तनाव करते हैं, स्वयं के साथ भी तनाव करते हैं। तो दर्शकों, कंक्लूजन के फॉर्म में एक ही बात आती है कि जब भी आपकी लाइफ आपको चेंजेस दे रही है, आप उसे एक्सेप्ट कीजिए। दोस्त छूट रहे हैं, छोड़ दीजिए। रिश्ते थोड़े से कमज़ोर पड़ रहे हैं, आगे बढ़ जाइए। बिना बात के इमोशनल फूल मत बनिए, किसी के लिए मत रुकिए। बड़ी कठोर बात है पर ये बात सच है। कुंभ लगन और कुंभ राशि को आगे बढ़ना पड़ेगा। वो एक बात है ना, एक गाना है, कई बार दिमाग में आता है कि नदियां भी चलती है और धारा भी चलती है, इसलिए तुझको भी चलना होगा। जीवन कहीं भी ठहरता नहीं है, आंधी से तूफान से डरता नहीं है। यही है कुंभ लग्न और कुंभ राशि। पसंद आई हो वीडियो तो लाइक कर लीजिएगा। आपके कमेंट का इंतजार रहेगा कुंभ लग्न और कुंभ राशि वाले व्यक्ति कि क्या ऐसा है आपका जीवन।
सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल अगर पहली बार आए हैं, और साथ के साथ यहाँ तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।